एक ऐसा फोन चाहते हैं जिसमें एक अच्छा कैमरा हो एक अच्छा गेमी पुरसेसर हो एक अच्छा बैटरी बैकप हो लेकिन समझ नहीं आ रहा कि कुम सा फोन लिया जाए क्या रेल्मी नार्जो 70X 5G फोन ठीक रहेगा या रेल्मी नार्जो N65 5G या तो कुम सा फोन लिया जाए समझ नहीं आ रहा तो फिर आप सही जगा हैं मैं इस वीडियो में फुल्ड व्यू दूंगा और बताऊंगा कि इन दोनों फोनों में से कुम सा फोन बैच्छ रहेगा तो चलिए फिर क्यों ना वीडियो की शुरुआर्स सबसे पहले नार्जो 70X फोन से की जाए इस फोन के बॉक्स में हमें हमारा फोन कुछ मनुल गाइड सीम इजेक्टर टूल किट एक कवर केस 45 वोट का सुपर वरुक चारज सीट अप केबल देखने को मिलती हैं यानि की इस फोन के साथ में तो हमें एक कॉम्पलीट फोन बॉक्स से देखने को मिल इस फोन की बैक में हमें मैट फिनिश स्क्रेचलिस बैक बोडी देखने को मिलती हैं ओवरॉल लुकवाइस देखने में तो ये फोन काफी बरिया लग रहा है तो चलिए इस फोन के वेट की बात की जाए जो कि इस फोन का वेट 188 ग्राम से है साथ में इस फोन में हमें 7.7 mm की थिकने से देखने को मिलती हैं ये फोन मुझे हैंडी होने के साथ साथ लाइट वेट भी लगा तो चलिए अब इस फोन की डिस्पले की बात की जाए जो कि इस फोन में हमें IPS LCD पैनल देखने को मिलता है विद 1280 Hz रिफ्रेश रेट इस फोन की डिस्पले हमें 392 PPA डेंसि 6.7 इंची का स्क्रीन साइज देखने को मिलता है हमें इस फोन में तो मुझे नस तो है इस फोन की डिस्पले में तो चलिए अब क्यों ना इस फोन का प्रोसेसर की बात की जाए जो कि इस फोन में हमें Mediatek Dimensity 6100 प्लस प्रोसेसर देखने को मिलता है विद 6 नानोमेटर चिप सेट जो कि हमारी गेमी पर्फूमेंस को काफे इन्हांस कर देता है साथ ही में इस फोन में हमें Android 14 वर्जन फोर्ज भी तक वर्ट्चूरम एक्षेंड मेमरी साइड माउंटेड फिंगर पिंट सेंसर हाइब्रेट सिम स्लोट देखने को मिलता है हमें इस फोन में इस फोन मे एक अच्छा कैमरा तो होना ही चाहिए इस फोन में हमें डूल कैमरा सेट अप देखने को मिलता है जो कि 50 मेगा पिक्सल का में कैमरा विद 1.8 अपर्चर रेट है दूसरा हमें 2 मेगा पिक्सल का देप्ट कैमरा देखने को मिलता है विद 2.4 अपर्चर रेट इस फोन का कैम 1080p 30fps तक वीडियो रिकोर्डिंग स्पोर्ट करता है इस फोन में हमें 8 मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा विद 2.0 अपर्चर रिट साथ में इस फोन में LED Flash HDR Panorama Pro Slow Motion Film Dual Video Mode Tilt Shifter Time Lapse जैसे कैमरा फीचर से भी देखने को मिलते हैं हमें इस फोन में इस फोन का कैमरा 10X Zoom तक सपोर्टिड है ओवरोल इस फोन में हमें काफी बरिया कैमरा परफॉमेंस देखने को मिलते हैं इस फोन का कैमरा डेलेट के साथ नाइट फोटोग्राफी के लिए भी बैस्च रहेगा तो चलिए य में 5000 mAh बैटरी देखने को मिलते हैं यह फून 45 वोट की सुपरूग चार्जिंग भी स्पोर्ट करता है नौरमल यूसेज करें तो इस फून का बैटरी बैकप असानी से 10-12 आस तक का है फाइनली तो फिर अब क्यों न इस फून के प्राइसिंग की बात की जाए जो कि इस फून में हमें दो वेरिंट देखने को मिलते हैं पहले 4GBRAM एनँद 18Gb产 टर्नल चोरेच जिसका प्राइस औरला सो पर 12,000 है दूसरा 6GBRAM एनँद 18Gb टर्नल चोरेच जिसका प्राइस औरला सोरेच पर 13,500 है हमें दोनों ही वेरिंट पर औरला सोरेच पर 1,000 क्रेडि यू स्वाने देखने को मिलता है ये फोन दो कलर वेरिट में अवेलिबल है तो चलिए ये तो थे इस फोन के सबी स्पैसिफिकेशन्स तो फिर अब क्यों न इस फोन को साइड में रखा जाए और बरा जाए हमारे दूसरे फोन की हो जो कि रेल मिनार्जो N65 5G फोन है इस फोन के भी बुक्स में हमें हमारा फोन कुछ मानुल गाइड सिम इजक्टर टूल किट एक कवर केस कवर केस के बिल्ड क्वालिटी तो काफी बरिया है लेकिन इस फोन में हमें 15 वोट का चारजरी देखने को मिलता है साथ में सीटैप केबल तो चलिए अब क्यों ना इस फोन के भी लुक के डिजाइन की बात करें जो कि इन दोनों फोनों में हमें सेम ही कैमरा मोडिल देखने को मिलता है लेकिन इस फोन में हमें लाइट फैदर डिजाइन देखने को मिलता है जो कि देखने में काफी प्यारा लग रहा है इस phone के weight की बात की जाए जो कि इस phone का weight 190 grams है साथ हमें इस phone में हमें 7.9 mm की thickness देखने को मिलती है handy तो ये phone भी है तो चलिए अब इस phone की display की बात की जाए जो कि इस phone में भी हमें IPS LCD पैनल देखने को मिलता है with 120 Hz refresh rate इस phone के display हमें 264 pp density resolution 85.1% screen to body ratio 6.6 inches का screen size देखने को मिलता है हमें इस phone की display में याने की display में तो कोई खास difference नहीं है तो चलिए अब इस phone के processor की बात की जाए जो कि इस phone में हमें mid rack dimension 6300 processor देखने को मिलता है with 6 nanometer chipset याने की gaming performance तो इस phone में भी काफी बरिया रहेगी साथ हमें इस phone में हमें Android 14 version 4GB तक virtual RAM extended memory, side mounted, fingerprint sensor, hybrid SIM slot देखने को मिलता है हमें इस phone में इस phone में भी हमें IP54 rating लेकिन इस phone में हमें dual stereo speakers देखने को नहीं मिलते हैं लेकिन audio and speaker performance भी decent है इस phone की भी तो चलिए फिर अब क्यों न इस phone के camera features की बात की जाए जो की इस phone में हमें single camera setup ही देखने को मिलता है जो की 50 megapixel का main camera with 1.8 aperture rate है दूसरा तो हमें एक auxiliary lens देखने को मिलता है इस phone का भी camera 1080p 30fps तक video recording sport करता है इस phone में हमें 8 megapixel का selfie camera with 2.0 aperture rate साथ हमें इस phone में हमें LED flash HDR, Panorama, Pro, Film, Slow Motion, Dual Video Mode, Tilt Shifter जैसे camera features से देखने को मिलते हैं इस phone का भी camera 10x zoom तक spotted है camera performance तो no doubt इस phone की भी काफी बरिया है इस phone का भी camera daylight के साथ night photography के लिए भी बैच रहेगा back camera performance तो इस phone की काफी बरिया है लेकिन selfie camera performance मुझे इतनी बरिया नहीं लगी चलिए फिर ये तो थे इस phone के camera features अब इस phone के battery backup की बात की जाए जो कि इस phone में भी हमें 5000 mAh बैटरी देखने को मिलते हैं लेकिन ये phone 15 वोट की charging support करता है जो की charge होने में phone time तो लेगा ही वैसे battery backup तो इन दोनों फोनों का same है इस phone का भी battery backup normal usage करें तो 10 to 12 आज तक का है फाइनली इस phone के भी pricing की बात करें जो की इस phone में भी हमें दो variant देखने को मिलते हैं पहले 4GB RAM and 128GB Tunnel Storage जिसका price online source पर 11,500 है दूसरा 6GB RAM and 128GB Tunnel Storage जिसका price online source पर 12,500 है हमें दोनों ही variants पर online source पर 1000 credit का discount भी देखने को मिलता है ये phone भी दो color varied में available है तो चलिए ये तो थे इस phone के सभी specifications अब बात करते हैं कि इन दोनों फोनों में से कौँसा phone batch रहेगा सबसे पहले pricing की बात करें जो कि price में तो इन दोनों फोनों में कोई खास difference नहीं है मुझे इन दोनों फोनों में दो major difference लगे जो charging और दूसरा processor का था हाँ, design का भी difference है इन दोनों फोनों में हाँ, एक riding mode भी दिया गया है N65 phone में फिर मेरे according काम price में N65 phone में हमें सभी features देखने को मिलते हैं जी हाँ, N65 5G phone ही batch phone रहेगा